खेती चाहे पारंपरिक रूप से हो, चाहे आधुनिक तरीके से हो, एक सबसे महत्वपूर्ण आदान है खेती का, वो सिंचाई जल है। सिंचाई जल का किस समय, किस रूप में और कितनी दक्षता से काम में लेना है, ये सबसे महत्वपूर्ण है। हम जानते हैं कि राजस्थान राज्य में सिंचाई जल एक सीमित आदान है, इसलिए इसका समुचित उपयोग और इसका दक्षतम उपयोग सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पारंपरिक रूप से हमारे किसान साथी सतही सिंचाई करते थे, यानी कि क्यारियों से सिंचाई करते थे और इसकी सिंचाई की विधि में दो तीन महत्वपूर्ण बातें थी कि पहला तो इसमें पानी का बहुत ज़्यादा वेस्टेज होता है, काफ़ी ज़्यादा पानी का नुकसान होता है। दूसरी बात, इसमें जो श्रम की लागत है वो भी काफ़ी ज़्यादा आती है, क्यारियाँ बनाने में, उसकी धोरे बनाने में, उसमें काफ़ी ज़्यादा लागत आती है। परंतु चूँकि राज्य एक सीमित जल का राज्य है, इसलिए हमें एक एक बूंद को सहेजना भी है और पर ड्रॉप मोर क्रॉप, प्रति बूंद अधिकतम फसल लेने का जो सिद्धांत है उसके ऊपर अपन चलते हैं तो आधुनिक सिंचाई विधियों को हमें अपनाना होगा। आधुनिक सिंचाई विधियों में हमारे किसान साथी राजस्थान राज्य में स्प्रिंकलर या फुहारा सिंचाई पद्धति के बारे में काफ़ी जानते हैं। इसमें पानी है वो बरसात की बूंदों की तरह फसल में दिया जाता है। पाइपों के माध्यम से पानी खेत में जाता है और नोजल के माध्यम से पानी का छिड़काव होता है हमारी फसलों के ऊपर और उसके माध्यम से हम हमारी फसलें काफ़ी अच्छे उत्पादन भी ले सकते हैं, उसकी गुणवत्ता भी अच्छी आती है और जो दक्षता है सिंचाई दल की वो भी करीब सत्तर प्रतिशत के आसपास इस विधि में आती है, जबकि हमारा जो पारंपरिक तरीका है सिंचाई का उसमें 25 से 40 प्रतिशत दक्षता ही रहती है। यानी कि 100 लीटर पानी अगर अपने फसलों को देना है तो उसमें अगर सतही सिंचाई क्यारियों से अपन दे रहे हैं तो 25 से 40 लीटर पानी काम फसलों के आएगा, बाकी का एक तरह से नुकसान होगा, पानी का वेस्टेज जाएगा। जबकि अगर हम फवारा सिंचाई का उपयोग करते हैं तो उस स्थिति में करीब 70 प्रतिशत जल, यानी कि 100 लीटर में से 70 लीटर पानी हम हमारे फसलों को सीधे से दे सकते हैं। इसमें सीधे रूप से श्रम की बचत भी होगी और एक फुहारा संयंत्र ले लिया तो उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर हम उठा के रखते जाते हैं और पूरे खेत में सिंचाई कर सकते हैं। इसकी लागत भी बहुत ज़्यादा नहीं आती। तो प्रारंभिक तौर पे आधुनिक सिंचाई संयंत्र जिसका समावेश हमारी सिंचाई पद्धतियों में हुआ है वो स्प्रिंकलर या फुहारा सिंचाई पद्धति थी। लेकिन ज्यों-ज्यों खेती का विकास हुआ है, हमारे काश्तकार आधुनिक कृषि पद्धतियाँ अपनाने जा रहे हैं, अच्छी फसलों की तरफ जा रहे हैं, जैसे सब्जियों की फसल है, जैसे अपने फलोद्यान है, फूलों की खेती है या प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन संरक्षित खेती, इसकी तरफ जाते हैं तो हमें और आधुनिक सिंचाई पद्धतियों की तरफ जाना पड़ेगा।